Hey guys, it's Divyansh, welcome back to another episode of Football Daily. और यार एपिसोड में आगे जाने से पहले यार सबसे पहले तो thank you so much guys, आपने छब्बीस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिया यार अपने चैनल पे। और ऑब्वियसली यार आप क्योंकि भाई देखो फ़ोन मेरे पास है तो भाई ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो वेबकैम से हो रही है, तो do make sure आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि जो वेबकैम की क्वालिटी है सही है या फिर वापस से मैं इसको फ़ोन पर ही ओरिजिनल कर दूँ। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं आज अपनी सबसे पहली अपडेट से, जो कि आती है ऑफ कोर्स हमारे दुलारे डेली सोप फुटबॉल के केलियन Mbappe से। अब भाई देखो यार मेरे को ही लगता है कि मैंने जब से यूट्यूब स्टार्ट किया है मैंने इतनी रिएक्शनरी स्ट्रीम कभी करी होगी। Like it was all about a fan, content creator नाम के उसमें कोई चीज़ नहीं था, it was just a fan जो बोले जा रहा है, बस एक डेढ़ दो घंटे बस बोले जा रहा है। लेकिन यार डेफिनेटली it's indefinite, क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे reporters, reliable breakthrough reporters, underground reporters, unreliable reporters, हर एक बंदा कुछ ना कुछ क्लेम कर रहा है और कुछ ना कुछ फैक्चुअल पुट कर रहा है। लेकिन डेफिनेटली यार फुटबॉल डेली एपिसोड्स में हम एक डायरेक्शन पकड़ेंगे। और सबसे पहले यार बात करते हैं उन चीज़ों की जो कि हमको श्योर है कि हाँ ये चीज़ है। तो पहला पॉइंट आता है कि देखो यार रिपोर्ट्स के हिसाब से it's almost confirm कि केलियन Mbappe शायद से संडे को अपना जो डिसीजन है उसको अनाउंस कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये आता है कि देखो वो जो ये बात चल रही है कि किलियन Mbappe को कन्विंस करने के लिए psg ये अब कहीं ना कहीं एक तरीके से मेथड निकाल रही है कि उसको इंटरनल डिसीजंस में बहुत बड़ा से होगा, चाहे कोचेस की हम बात करें, चाहे हम मतलब डेफिनेटली मैनेजर्स की हम बात करें, चाहे स्पोर्टिंग डायरेक्टर की बात करें, कुल मिला के ऑल एंड ऑल एक स्पोर्टिंग प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं किलियन Mbappe नहीं सिर्फ उसका फेस होगा बल्कि कहीं ना कहीं उसका एक बहुत बड़ा से होगा। अब देखो डेफिनेटली इसके रिगार्डिंग आपके बहुत एक वाइड वैरायटी ऑफ ओपिनियन हो सकते हैं। जैसे कल के हम स्ट्रीम पे सादिक भाई भी आए थे तो उन्होंने कहा इसमें क्या बुराई है, लाइक येस ऑफ कोर्स इसमें बुराई है, लेकिन प्रैक्टिकल इन रियलिटी बात करें तो फुटबॉल इस समय it's just a dirty politics game, और ऐसे में हम बस इससे नजरें फिरा के ये नहीं कह सकते नहीं नहीं यार ये तो बहुत गंदी चीज़ है, ये होती है। तो उनके हिसाब से कहीं ना कहीं गलत है, but yeah we are in reality, तो इसको कुछ कर नहीं सकते। ऑन the other hand यहाँ पर मेरा स्टैंड है वो ये है कि मतलब उन्होंने ना उस स्टैंड से ये प्रूव करने की कोशिश की थी कि even if there is a Zidane, even if there is a Conte या कोई भी world class manager, Joachim Low, कोई भी हो, वो ज़्यादा नहीं सोचेगा। वो किलियन Mbappe सोचेगा कि मेरे को, मेरे पास किलियन Mbappe है, मेरे पास मेसी नेमार है एक साल और के लिए, तो भाई मैं तो चैंपियन लीग जीत सकता हूँ, इवन दो मेरे पे कितना प्रेशर हो या फिर मेरे को कितना सेक्रीफाइस या कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। On the bright on the other hand जहाँ पे मेरा स्टैंड है वो ये है कि यार even if I think Zidane, Mbappe या फिर कोई भी प्लेयर और मैनेजर के बीच में जो केमिस्ट्री है, सिनर्जी है वो काफ़ी अच्छी हो, या फिर कोई कितना भी कहो कि ठीक है यार क्या टैलेंट पूल है और मैं इससे चैंपियन लीग जीत सकता हूँ, I still believe कि कोई भी मैनेजर अपने ओहदे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। लाइक लाइक I think Pochettino ने कर लिया और उसका पता, उसको पता चल गया है कि देखो ना ही है, उसने ना डिलीवर करा है, उसने ना मैन मैनेजमेंट में कुछ ढंग का करा है और अब कहीं ना कहीं वो क्लब की नज़रों में भी ज़्यादा बेकार है। तो डेफिनेटली हर एक फ्रंट पे उसने कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया है and obviously at the end सबको पता है कि उसका जो रिजल्ट होगा वो यही होगा कि वो यहाँ पर सैक होगा, जो कि होने वाला है। जैसे कि मैं आ, कल की रिपोर्ट्स में भी था कि Psg के जो हायर अथॉरिटी है वो वापस से पेरिस आ चुके हैं, क्योंकि लाइक मैनेजर को लेके भाई वो चीज़ों को काफ़ी तेज़ करना चाहते हैं और अभी भी जिडान उनकी प्रायोरिटी है। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अपनी तीसरी पॉइंट की, और वो ये आता है कि जो Psg पैसा दे रही है भाई वो मैड्रिड से बहुत बहुत ज़्यादा है। देखो मैं मानता हूँ कि Real Madrid का जो साइनिंग बोनस है वो हंड्रेड मिलियन है और उसके बाद लगभग फिफ्टी मिलियन की सैलरी यहाँ पर दे रही है, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं सच है कि आप मान के चलो कि तीन सौ अगर आप नहीं मान रहे हो तो दो सौ या दो सौ ढाई सौ मिलियन तो आप मान के चलो कि हाँ वो साइनिंग ऑन बोनस दे रहे हैं किलियन Mbappe को, और जहाँ पे जो सैलरी होगी वो भी कहीं ना कहीं पचास से सौ के बीच में होगी। अब इसके रिगार्डिंग ना मेरा यार एक ओपिनियन, एक ऑब्जर्वेशन है, I think यार, क्योंकि अभी हम जो बात करेंगे कि भाई किलियन Mbappe की मदर ने कहा है कि ऑल ऑफ अ सडन जिसने आज तक नहीं कहा उसने ये कह दिया कि अब देखो Psg का ऑफर और Real Madrid का ऑफर ना सिमिलर है, और डिसीजन अब हमें कहीं ना कहीं Mbappe के डिसीजन पे हमको रिलाई करना पड़ेगा। I think यहाँ पर जो उसने डिसीजन लिया है ना, I think the only thing जो मेरे को लग रहा है कि उसने ये, ये चीज़ उसने बोली है वो इसलिए जिससे at the end of the day अगर कल को Mbappe ये कहता है ना कि मैं Psg रुक रहा हूँ, तो कोई घुमा के ये ना कहते कि Psg ने इसको पैसे दिए and he is being greedy और इसलिए कहीं ना कहीं इसने अपने ड्रीम को सेक्रीफाइस या कॉम्प्रोमाइज़ किया है। That is the reason कहीं ना कहीं I think मेरे को लगता है कि किलियन Mbappe की मदर ये पोर्ट्रे करना चाहती है कि दोनों का यहाँ पर कहीं ना कहीं जो पैसों का वो था, एक, एक प्रोजेक्ट था जो कि पैसों की इनकी बिडिंग थी वो ऑलमोस्ट सिमिलर थी, बस Psg का जो स्पोर्टिंग प्रोजेक्ट है वो ज़्यादा फार फार सुपीरियर है Real Madrid से। अब मैं देखो यार no way as a Real Madrid fan, yes थोड़ा बायस में हो सकता हूँ, बट मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि Psg का स्पोर्टिंग प्रोजेक्ट हमसे अच्छा नहीं हो सकता। अभी अच्छा नहीं है ये मैं मानता हूँ, ये तो सबको पता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो कर नहीं सकते। लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये कहना कि कहीं ना कहीं पैसों का मामला नहीं है, ये बेकार है, पैसों का ही बहुत बड़ा मामला है। एंड ऑफ कोर्स लाइक मेरे को लगता है कि इन रियलिटी पैसा भाई बोलता है, पैसा बोलता है, हम चाहे कितनी आइडियलिस्टिक बातें कर लें, लेकिन मनी स्पीक्स फॉर इटसेल्फ। लेकिन इसी के साथ यार अब बात कर लेते हैं थोड़े रूमर्स की। मामला इतना अनप्रेडिक्टेबल हो चुका है ना, क्योंकि देखो यार मैं तुम्हें बताता हूँ सीन, लाइक I think एक जर्नलिस्ट है, स्पेनिश जर्नलिस्ट है, जी से कुछ नाम है, he has one million followers on his Twitter handle and काफ़ी मतलब काफ़ी he was a big big name in a mainstream channel. और उसने पता है ये चीज़ बोली है अपनी रिपोर्ट में कि लास्ट नाइट फ्लोरेंटिनो पेरेज ने Real Madrid के ड्रेसिंग रूम में ये चीज़ बोली है कि किलियन Mbappe नहीं आएगा। सो, इस तरीके की न्यूज़ हो रही है, लाइक इस तरीके की यहाँ पर न्यूज़ पैटलिंग हो रही है, इस तरीके का यहाँ पर कहीं ना कहीं हमको दिख रहा है कि भाई छापे जा रहे हैं। अब उसमें कितनी सच्चाई है, उसमें कितनी सच्चाई नहीं है, हमको नहीं पता, लेकिन डेफिनेटली ठीक उसी के बाद यहाँ पर सेंटी जे ने I think इस चीज़ को अगेन लाइक उसको कॉन्ट्रडिक्ट करते हुए ये कहते हैं कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। फ्लोरेंटिनो पेरेज ने Real Madrid के ड्रेसिंग रूम में ऐसी कोई भी बात नहीं बोली है कि किलियन Mbappe मैड्रिड नहीं आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। अपने आपस में कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं। इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर डी मार्जियो की, तो उन्होंने भी इस चीज़ को कहा कि यस Real Madrid से शिफ्ट अब कहीं ना कहीं psg की तरफ जा रहा है। किलियन Mbappe एक बहुत बड़ा सेंसेशन यू टर्न लेते हुए दिख रहे हैं। ऑफ कोर्स यार इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कुछ भी कंफर्म नहीं हो सकते, लेकिन I think इस पूरे Mbappe सागा और इस पूरे Mbappe कंट्रोवर्सी में जो सबसे ज़्यादा आई कैचिंग न्यूज़ कोई अगर दे रहा है ना, वो है यहाँ पर Romain Molina. Of course Romain Molina एक, मैं मानता हूँ कि एक ऐसा, ऐसा जर्नलिस्ट है जो कि he is not known for his transfer speciality. चाहे हम फैब्रिजियो रोमेनो की बात करें, चाहे हम यहाँ पर डेविड ऑर्नस्टीन की बात करें, लेकिन रोमेन मोलिना ऐसी चीज़ें डिस्कवर करता है, ऐसी चीज़ें ब्रेक थ्रू करता है जो कि कॉन्ट्रडिक्टिंग और लाइक कॉन्ट्रडिक्टिंग होती है और कहीं ना कहीं कॉन्ट्रोवर्शियल भी होती है। अब कल ही उसके अगर मैं आपको लाइक उसने काफ़ी सारे क्लेम करें, लेकिन अगर मैं आपको उसके जो एक वीडियो डाली है उसने अपने अपने, अ, सोशल मीडिया हैंडल्स पे, अगर मैं उसकी आपको एक समरी दूं तो सबसे पहले उसने ये चीज़ कही है बहुत ही बोल्ड वर्ड्स में कि Mbappe ने मैड्रिड को यूज़ किया है एज ए लेवरेज कि वो psg से ज़्यादा पैसे उठा सके। भाई अन, जितना अंदर घुस सकता हूँ ना मैं अपने में, लाइक अपने मन के सबसे, सबसे निचले स्तर पे भी मैं जाके ये कहना चाहता हूँ कि ये झूठ है भाई, मेरे को, मेरे को मानना नहीं है। I don't like, मुझे पता है कि वो कुछ कह रहा होगा तो I think there might be some facts, there might be some theory, लेकिन मेरे को मानना नहीं है भाई ये। लाइक भाई मैड्रिड उसका ड्रीम, अगर वो लेवरेज जैसी बात है अगर हम करने लगे, that's as a Real Madrid fan भाई मेरी, मेरी तो गांड किलस जाएगी, सही बता रहा हूँ। दूसरी चीज़ ने यहाँ कहा है कि डेफिनेटली यहाँ पर जो किलियन Mbappe की मदर है उसका यहाँ पर बहुत बड़ा रोल है चीज़ों को घुमाने में और चीज़ों को अपने हिसाब से ढालने में। और साथ ही साथ यहाँ पर जो किलियन Mbappe का, उसने कहा है कि यहाँ पर जो किलियन Mbappe का जो टाइम लेना था वो कहीं ना कहीं यही था कि जिससे जो psg का ऑफर हो वो यहाँ पर हद से ज़्यादा बड़ा होता रहे। एंड डेफिनेटली I think बड़ा तो बहुत ही ज़्यादा हुआ है। कहाँ यहाँ पर 30-25 बिलियन की बात है। और ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि यार Real Madrid का जो ऑफर है ना वो कम छोटा है। भाई Real Madrid का ऑफर उनके हिसाब से हिस्टोरिक ऑफर है, और जो कि अपन लोग बहुत मतलब कहते हैं, मैंने तो अपने 2-3 फुटबॉल डेली एपिसोड में कहा भी था इस चीज़ को। तो ये कहीं ना कहीं सिस्टम बना हुआ है इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जहाँ तक मेरे को लग रहा है। लेकिन let's hope भाई Real Madrid एक कमबैक कर दे यहाँ पर, जैसे ऑन पिच कमबैक करती है, एंड I hope, और let's hope कि भाई वो सैटरडे संडे को जब अपना डिसीजन अनाउंस करेगा it should be in our favour. And I I try my best कि भाई अपन लोग लाइव स्ट्रीम करें इमीडिएटली जब उसका डिसीजन आ जाएगा, और अदरवाइज ज़्यादा लेट हो गया तो भाई मैं उस पर एपिसोड डाल ही दूंगा। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी ट्रांसफर अपडेट्स की।
सबसे पहले तो यहाँ पर अगर डी मरिया की बात करें तो भाई डी मरिया को आज ऑफिशियली फेयरवेल मिल जाएगा psg के लास्ट मैच में। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे उसको कॉन्ट्रैक्ट चाहिए था एक साल का psg में और फर्दर ऑप्शन मिलना चाहिए था उसको एक्सटेंड करने का। हाउएवर psg ने इस चीज़ को मना कर दिया। जैसे मैंने अपने फुटबॉल डेली के एपिसोड में बताया कि psg यार एक टोटल रिबिल्ड में जा रही है। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे दो तीन ऐसे प्लेयर्स हैं जिन पे वो ट्रस्ट करते हैं, लेकिन उनमें सबसे ऊपर जो दो नाम आते हैं वो आते हैं लियोनेल मेसी और किलियन Mbappe, और उसके अलावा कोई नाम उनको नहीं चाहिए इस पॉइंट ऑफ टाइम पे। इसी के साथ यहाँ पर अगर हम उसके ट्रांसफर डेस्टिनेशन की बात करें तो भाई वो यूवेंटस है। यूवेंटस ना थोड़ी लाइक अब मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ कि क्या वो अच्छी साइनिंग कर रहे हैं या फिर कहीं ना कहीं वो श्रूड साइनिंग कर रहे हैं, मतलब नाक के नीचे वाली साइनिंग कर रहे हैं। देखो जकारिया की डील, we don't know कि how good is is going to be, but उन्होंने जकारिया की डील साइन कर ली। Then they उन्होंने चिएसा वाली डील को कंप्लीट करा था, उन्होंने कुलसेव्स्की को साइन किया, फिर उन्होंने कुलसेव्स्की को सस-, अच्छे लाइक अच्छे मार्जिन पर उन्होंने स्पर्स को सेल कर दिया। उसके बाद यहाँ पर वो लोकाटेली को लिया है। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं वो डी मरिया को भी लेके आते हुए दिख रहे हैं, और डी मरिया मेरे को लगता है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा डिलीवर कर सकता है। He still left in this tank. लेकिन इसी के साथ बात करते हैं एक और जुवेंटस के ट्रांसफर से, और वो आते हैं अपने ही प्लेयर पॉल पोग्बा के रिगार्डिंग। तो भाई ये तो सबको पता था कि पॉल पोग्बा यूनाइटेड के साथ तो कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं करेगा, तो it was कि भाई psg जा सकता है, Real Madrid जा सकता है, या फिर कहीं ना कहीं यूवेंटस जा सकता है। अब अगर देखो इन तीनों क्लब्स की बात करूं तो ऑफ कोर्स Real Madrid को मैं पहले ही बाहर कर देता हूं, क्योंकि Real Madrid का जिडान के अंदर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टैंड था पोग्बा के लिए कि भाई उनको पोग्बा लेके आना है। लेकिन ऐसा कहीं ना कहीं उनका कार्लो एंसेलोटी और फ्लोरेंटिनो पेरेस की जो नई पॉलिसी है ना उसमें दिख, नहीं दिख रहा। इसी के साथ अगर हम psg की बात करें, सबको पता है psg लाइक psg सबसे बड़ा बिड करेगी पोग्बा को, मतलब पोग्बा जो मांगेगा वो psg बिल्कुल बिना कोई ना नू करे आराम से दे देगी। पॉइंट यहाँ पर यह है कि अब कहीं ना कहीं रिपोर्ट्स इस तरीके से आ रही है कि यूवेंटस रेस में है, और ना ही सिर्फ वो रेस में है बल्कि एक्चुअली में they are in front ahead of the psg। और इसके पीछे दो रीज़न है। पहली चीज़ तो यह है कि यूवेंटस का जो ऑफर है, हालांकि वो लाइक psg को बीट नहीं कर सकता, बट स्टिल इट्स नॉट, मतलब डिबाला से अच्छा है, डिबाला से ऑफर अच्छा दिया गया है। यहाँ पे ग्यारह बारह मिलियन का यहाँ पर ऑफर है, जहाँ पे डिबाला को सात आठ मिलियन मिल रहे थे। इसी के साथ यहाँ पर जो सबसे बड़ी चीज़ आ रही है वो ये आ रही है कि पोग्बा की प्रेफरेंस भी वापस से इटली जा रहा है, जहाँ पर उसकी बेस्ट फॉर्म निकली थी। अच्छा, डी मरिया की जब पोग्बा की मैं इन दोनों प्लेयर्स की लाइक बात करता हूँ ना, जब मैं सोचता हूँ तो दिमाग में आ रहा था कि दोनों प्लेयर्स ऐसे थे, लाइक डी मरिया अगर Real Madrid में हम देखें तो परफॉर्म कर रहा था, यूनाइटेड आया तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मामला गड़बड़ा गया, उसके बाद जब वो psg गया तो अगेन वो परफॉर्म करने लग गया। पोग्बा की बात करें, one of the hottest property थी जब वो यूनाइटेड में आया, उसके बाद यूनाइटेड में उसका कैसा टाइम गया, like again like I am I am trying to say कि भाई ये प्लेयर जितना ब्लेम कर सकते हैं ना भाई, उतना प्लेयर हमको अपने यूनाइटेड के क्लब कल्चर की भी बात करनी पड़ेगी। भाई वो क्लब कल्चर बहुत ज़्यादा टॉक्सिक और डिनोमिनेटिंग था, मतलब उसको वो ना प्लेयर्स की प्रोफाइल को काट रहा था। लेकिन होपफुली भाई रांगनिक के आने के बाद जिस तरीके से उसने चीज़ों को एक्सपोज करना स्टार्ट किया, कुछ कहे ना कहे, लेकिन उसकी मीडिया कम्युनिकेशंस को तुम कह सकते हैं कि हाँ ठीक है दस में से दस। और एरिक ten Hag का ये टेन है और डेफिनेटली क्लब के कल्चर को बदल देगा, I hope so.
लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी Manchester United की। सबसे पहले अगेन एरिक ten Hag के Ronaldo के रिगार्डिंग जितने भी स्टेटमेंट्स आ रहे हैं उससे साफ पता चल रहा है कि Ronaldo एरिक ten Hag के प्लान में ना ही सिर्फ वो प्लान में अवेलेबल है और प्लान में मेंशन है, बल्कि उस प्लान का वो एक्चुअली में लीडर भी है। और ये अच्छा लगता है क्योंकि I think कहीं ना कहीं साफ पता चल रहा है कि एरिक ten Hag और Ronaldo सेम पेज पे and they have to perform and deliver. Like of course it's not about pressure, लेकिन it's just all about what we expect them. हम विश करते हैं कि भाई ये चीज़ बहुत सही होगी। और मेरे को ना सही में भाई देखना है कि एरिक ten Hag एक अटैकिंग, एक थ्रेटनिंग और एक इंटरेस्टिंग फुटबॉल खिलाने वाला बंदा, एंटरटेनिंग फुटबॉल वाला बंदा इस पॉइंट ऑफ टाइम पे Ronaldo को कैसे यूज़ करेगा और वो क्या स्ट्रैटेजी है। क्योंकि मानो या ना मानो I think Zidane के बाद शायद से कुछ हद तक मेरे को लगता है कि लाइक मॉरिजियो सारी, पिरलो, अलीगरी, हम कह सकते हैं कि इनको इन्होंने यूज़ करना चाहा, लेकिन जिडान के बाद अभी तक कोई उस स्ट्रैटेजी को बना नहीं पाया है। एंड let's hope कि ten Hag ऐसा कर सके। इसी के साथ अगर ट्रांसफर मार्केट की बात करें तो देखो तीन प्लेयर इस समय यूनाइटेड के सामने टेबल पे रखे हुए हैं। पहला आता है यहाँ पर यूरियन टिम्बर, दूसरा आता है यहाँ पर फ्रेंकी डियोंग और तीसरा आता है यहाँ पर या तो एंटनी या फिर रफीनिया। यूरियन टिम्बर की बात करें भाई मक्खन जा रहा है ट्रांसफर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर्सनल एग्रीमेंट साइन हो चुके हैं और मैंने कल भी बताया था दोनों क्लब्स के बीच में जो रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, प्लस जो एरिक ten Hag का पुल है उसके तो क्या क्या ही कहने। तो ये डील मेरे को लगता है कि this deal is going to be the first signing of Erik ten Hag, जहां तक मेरे को लगता है, अगर कुछ खराब ना हो। इसी के साथ अगर एंटनी की बात करें, अब एंटनी के रिगार्डिंग भाई देखो रिपोर्ट्स ये हैं कि वो प्रीमियर लीग क्लब से इंटरेस्ट अच्छा खासा उठा रहा है। एंटनी और उसके एजेंट्स ने क्लियर कर दिया कि वो ऑफर सुनने के लिए तैयार हैं। हालांकि एएक्स ने यहाँ पर कहा है कि भाई नहीं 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 इस सीज़न और रुक जा, फिर अब बात, बात कर देखते हैं। बट तुमको पता है जब प्रीमियर लीग से पुल आता है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली शायद से यूनाइटेड भी पुल कर सकती है, तो ऐसे में रोकना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। वैसे मेरे को लगता है कि अगर वो जाएगा ना तो यूनाइटेड का चांस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अगेन वो रिलेशन वाला फैक्टर और ten Hag का पुल। इसी के साथ अगर बात करें तीसरे प्लेयर की जो कि आता है यहाँ पर रफीनिया की, अब रफीनिया को रिगार्डिंग मेरे को लगता है कि वही मामला है जो कि कैल्विन फिलिप्स के लिए, और अगेन it depends कि यहाँ पर लीड्स यूनाइटेड रेलीगेट होगी या नहीं होगी, इस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। लेकिन अगर बात करें फ्रेंकी डियोंग की, तो एज पर जो हमने पिछले तीन चार दिन पहले हमने जो फुटबॉल डेली के एपिसोड में डिस्कस किया था, it's all that कि मामला चल रहा है, मामला अच्छा चल रहा है। ये देखना पड़ेगा कि किस तरीके से आगे जाकर यूनाइटेड इसको कैपिटलाइज करती है। बार्सिलोना स्टिल होप कर रही है कि उनका जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो फ्रेंकी डियोंग को सेल करे बिना ही यहाँ पर ठीक हो जाए। बाकी that's it for this episode guys. I hope आपको एपिसोड पसंद आया। एपिसोड पसंद आया एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इसी तरह फुटबॉल से रिलेटेड एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल को मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tuned, stay safe and I will see you in the next episode.